At the rate N C E R T video book में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ने जा रहे हैं पाठ उन्नीस, चाँद का बच्चा। आइए पढ़ते हैं आनंदमयी कविता चाँद का बच्चा। वह देखो वह निकला चाँद, अम्मा तुमने देखा चाँद? यह भी क्या बच्चा है अम्मा, छोटा सा मुन्ना सा चाँद। इतना दुबला इतना पतला, कब होता है ऐसा चाँद? अम्मा उस दिन जो निकला था वह था गोल बड़ा सा चाँद। बादल से हंस हंस कर उस दिन कैसा खेल रहा था चाँद। छुप जाता था निकल आता था करता था यह तमाशा चाँद। अपने बच्चे को भेजा है घर में बैठा होगा चाँद। यह भी एक दिन बन जाएगा अच्छा गोल बड़ा सा चाँद। अच्छा अम्मा कल क्यों तुमने मुझको कहा था मेरा चाँद। लेखक अफसर मेरठी। आइए पाठ को दोबारा पढ़ते हैं। पाठ है चाँद का बच्चा। यहाँ पर एक चाँद को दिखाते हुए बच्चा माँ से पूछता है, वह देखा, वह देखो वह निकला चाँद, अम्मा तुमने देखा चाँद? क्या वह, यह भी क्या बच्चा है अम्मा, यह भी क्या छोटा बच्चा है मेरी तरह, छोटा सा मुन्ना सा चाँद, छोटा सा मुन्ना सा चाँद। इतना दुबला इतना पतला, चाँद को दिखा के बच्चा बोलता है इतना दुबला इतना पतला कब होता है ऐसा चाँद, यानी किसी ऐसी रात को जब चाँद पतला दुबला होगा तब की बात है। अम्मा उस दिन जो निकला था वह था गोल बड़ा सा चाँद। शायद पूर्णिमा को इशारा करते हुए बच्चा बोल रहा है तो उस दिन चाँद गोल बड़ा सा था, अब जो चाँद निकला है वह दुबला पतला है। बादल से हंस हंस कर उस दिन कैसा खेल रहा था चाँद। जिस दिन चाँद बड़ा था उस दिन आकाश में बादल होंगे, उनसे वह हंस हंस कर खेल रहा होगा या छिप रहा होगा, निकल रहा होगा। छुप जाता था निकल आता था, करता था यह तमाशा चाँद। और आ उस दिन चाँद असली चाँद आया था और आज जो चाँद निकला है वह बच्चा चाँद है।
अपने बच्चे को भेजा है, आज को चाँद नहीं आया है, अपने बच्चे को भेजा है, घर में बैठा होगा चाँद, चाँद घर में बैठा होगा। यह भी एक दिन बन जाएगा। या छोटा बच्चा जो चाँद पतला दुबला सा दिख रहा है, अच्छा गोल बड़ा सा चाँद एक दिन बन जाएगा, अच्छा गोल बड़ा सा चाँद। अच्छा अम्मा, बच्चा माँ से पूछता है, अच्छा अम्मा कल क्यों तुमने मुझको कहा था मेरा चाँद। अब माँ ने बच्चे को प्यार से अपने बच्चे को चाँद बोला होगा, इस वजह से बच्चा माँ से पूछता है, अच्छा अम्मा कल क्यों तुमने मुझको कहा था मेरा चाँद। लेखक अफसर मेरठी। आइए पाठ को एक बार फिर पढ़ देते हैं। पाठ है चाँद का बच्चा। वह देखो वह निकला चाँद, अम्मा तुमने देखा चाँद। यह भी क्या बच्चा है अम्मा, छोटा सा मुन्ना सा चाँद। इतना दुबला इतना पतला कब होता है ऐसा चाँद। अम्मा उस दिन जो निकला था वह था गोल बड़ा सा चाँद। बादल से हंस हंस कर उस दिन कैसा खेल रहा था चाँद। छुप जाता था निकल आता था, करता था यह तमाशा चाँद। अपने बच्चे को भेजा है घर में बैठा होगा चाँद। यह भी एक दिन बन जाएगा अच्छा गोल बड़ा सा चाँद। अच्छा अम्मा क्यों कल क्यों तुमने मुझको कहा था मेरा चाँद। अफसर मेरठी। बातचीत के लिए एक, यह कविता किसके विषय में है? यह कविता चाँद के विषय में है। दूसरा, कविता का नाम चाँद का बच्चा क्यों रखा गया होगा? तो कविता का नाम चाँद का बच्चा इसलिए रखा गया है क्योंकि अब चाँद जो निकला है वह दुबला पतला है, इस वजह से बच्चा उसको चाँद का बच्चा समझ रहा है। तीसरा, आप इस कविता को क्या नाम देना चाहोगे और क्यों? तो आप इसे क्या बोलोगे? तो चाँद का आ, चाँद का घटना बढ़ना, कोई भी नाम आप दे सकते हैं जो आपको पसंद हो। चौथा, क्या चाँद हमेशा गोल ही दिखता है? नहीं, चाँद घटता बढ़ता रहता है। वह निर्भर करेगा कि आ, वह दिन कौन सा है, उसके आकार हो सकता है कभी चाँद आकाश में दिखता ही ना हो, या कभी पूरा गोल बड़ा सा दिखता है, जिसे पूर्णिमा और अमावस्या भी कहा जाता है। अमावस्या के दिन चाँद दिखता ही नहीं है और पूर्णिमा के दिन चाँद पूरा गोल दिखता है, बाकी दिन चाँद कटा हुआ दिखता है। यह आपको पता होना चाहिए। पांचवा, आपकी माँ आपको क्या कहकर पुकारती हैं? प्यार से आपको क्या कहकर पुकारा जाता है, उसे आप लिख सकते हैं। शब्दों का खेल, नीचे दी गई वस्तुएँ कैसी हैं? गोल, चौकोर, तिकोनी, रेखा खींचकर मिलाइए। तो यह है चौकोर, यह है गोल, यह है तिकोनी।
तुक मिलने वाले शब्दों को खोज कर लिखिए, जैसे गोल, बोल, गोल के आगे लिखेंगे बोल, चाँद, मांद, बड़ा, खड़ा, छोटा, लोटा। चित्र और बातचीत, कौवे की कहानी। यहाँ पर एक कौवे की कहानी दिया है। एक कौवा उड़ रहा था, रास्ते में उसे एक मटका मिला जिसमें पानी रखा था। कौवे कौवे ने लाया कंकड़ और घड़े में डाला कंकड़ और कौवा पिया पानी, खत्म हो गई कहानी। ऐसा आपने कविता सुना होगा। एक कौवा प्यासा था, घड़े में थोड़ा पानी था, कौवा लाया कंकड़, घड़े में डाला कंकड़, ऊपर आया पानी, कौवा पिया पानी, खत्म हो गई कहानी। शिक्षण संकेत, बच्चों को चित्र के आधार पर अपने मन की कहानी बनाने और अपनी भाषा में सुनाने के लिए कहें। बच्चों को कहानी को आगे बढ़ाने के लिए भी प्रोत्साहित करें। आगे कौवा क्या कर, कर रहा होगा उड़ने के बाद, उसे भी लिख सकते हैं। आओ कुछ बनाएँ। अपने आसपास नीचे गिरे हुए फूल, पत्ते, डंडियाँ एकत्र कीजिए। छोटे समूह में बैठकर इनसे कुछ आकृतियाँ बनाइए। आप तितली, पेड़ आदि भी बना सकते हैं। आकृतियाँ बनाने के बाद कक्षा में सभी को बताइए कि आपने ये कैसे बनाई। चित्रकारी और लेखन। चित्र में दिए गए दिए गए चित्र में आप क्या क्या देख पा रहे हैं, कुछ नाम लिखिए। तो यहाँ पर है मोर, यहाँ पर है तोता, यहाँ पर है पेड़ और यहाँ पर है झाड़ी। तो आप चित्र को ध्यान से देखें, एक घोंसला भी दिख रहा है, आप चाहें तो घोंसला लिख सकते हैं, आप सेब लिख सकते हैं, पेड़ पर सेब का फल लगा हुआ है। अब इन शब्दों को से वाक्य बनाइए। यह एक पेड़ है, तो पेड़ से यह एक पेड़ है, पेड़ के नीचे बिंदी लगेगी, ड़ के नीचे बिंदी लगेगी, यह एक पेड़ है। पेड़ के नीचे झाड़ी है, पेड़ के नीचे झाड़ी है। इसी प्रकार एक तोता उड़ रहा है, उड़ रहा है। एक मोर नाच रहा है, खोजे जाने। आपके घर के आसपास जो पेड़ पौधे हैं उनके नाम जानिए। कुछ पेड़ पौधे के चित्र बनाइए। अपने चित्र के साथ कुछ शब्द भी लिखने का प्रयत्न कीजिए। कक्षा में सभी को बताइए। तो आसपास जो पेड़ हैं उनका बारे में लिखना भी है, उनके बारे में जानने का भी प्रयास करना है, उनका चित्र भी बनाना है, या आपके लिए कार्य है। खोजे खेल खेल में इस कविता को मिलकर पढ़ी गाइए। दो समूह बनाइए, एक समूह प्रश्न पूछेगा और दूसरा समूह उत्तर देगा। तो कौन परिंदा, कौन परिंदा चूचू, कौन परिंदा गुटरगू, कौन परिंदा पीहू पीहू, कौन परिंदा कुड़ुकू, कौन परिंदा बोले काव काव, कौन परिंदा बोले कुहू कुहू, कौन परिंदा बोले टे टे, और कौन नकल उतारे हूबहू। लेखक श्याम सुशील। तो यहाँ पर कौन परिंदा बोले चू चू, तो चिड़िया बोले चू चू, गुटरगू बोले कबूतर, पीहू पीहू बोले आ, मैना, और कुकड़ू बोले मुर्गा, काव काव बोले कौवा, कुहू कुहू बोले कोयल, और टे टे बोले और नकल उतारे हो बहू तोता। तो कौन परिंदा बोले चू चू, तो आप बोले, एक दूसरा समूह बोलेगा गौरैया या चिड़िया बोले चू चू। कौन परिंदा बोले गुटरगू, कबूतर बोले गुटरगू। कौन परिंदा बोले पीहू पीहू, तो मैना बोले पीहू पीहू। कौन परिंदा कुकड़ू कू, तो मुर्गा बोले कुकड़ू कू। कौन परिंदा बोले काव काव, तो कौवा बोले काव काव। कौन परिंदा बोले कुहू कुहू, कोयल बोले कुहू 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 कुहू। कौन परिंदा बोले टे टे, तो तोता बोले टे टे, और नकल उतारे हूबहू। शब्दों का खेल, शब्दों का खेल। कविता में आए कौन शब्द पर घेरा लगाइए। पेड़ पर लग, लगे अक्षरों से शब्द बनाइए। तो पेड़ पर लगे अक्षरों से आपको शब्द बनाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डाली, डाली। यहाँ पर तोता आप देख सकते हैं। बहुत सारे शब्द इसमें हैं। राम, राम, इसी प्रकार यहाँ पे मा, र और ना, मारना। इसी प्रकार बहुत सारे शब्द बनाए जा सकते हैं, आप ढूंढें और लिखें। पढ़िए और लिखिए। कविता को आगे बढ़ाइए। हमने तीन चीज़ें देखी, तो कविता को आगे बढ़ाना है। हमने तीन चीज़ें देखी बाबा, हम बाबा तीन चीज़ें देखी। हमने बाग में देखी मकड़ी, वह खा रही थी ककड़ी, उसके पास पड़ी थी लकड़ी। हमने तीन चीज़ें देखी बाबा, तीन चीज़ें देखी। हमने बाग में देखी मकड़ी, वह तो खा रही थी ककड़ी, उसके पास पड़ी थी लकड़ी। हमने तीन चीज़ें देखी बाबा, तीन चीज़ें देखी। हमने बाग में देखा भालू, वह तो खा रहा था आलू, नाम था उसका चालू या नाम था उसका कालू। इसी प्रकार फिर से उसको पढ़ते हैं। हमने तीन चीज़ें देखी बाबा, तीन चीज़ें देखी। हमने बाग में देखा भालू, वह तो खा रहा था आलू, उसका नाम था कालू। हमने तीन चीज़ें देखी बाबा, तीन चीज़ें देखी। हमने बाग में देखा बंदर, वह तो खा रहा था चुकंदर। आप देख सकते हैं यहाँ पे चुकंदर है। वह तो खा रहा था चुकंदर, नाम था उसका सुंदर। तो यहाँ पर फिर से पढ़ते हैं। हमने तीन चीज़ें देखी, हम बाबा तीन चीज़ें देखी। हमने बाग में देखा बंदर, वह तो खा रहा था चुकंदर, नाम था उसका सुंदर। शब्दों में आए अक्षरों के अनुसार ठ, ध, ढ, श, स को घर आ, के घर में छांट कर लिखिए। तो यहाँ पर शब्द जो लिखे हैं उनको छांट कर लिखना है। जैसे ठ से ठाठ, ध से धोती, ढ से ढक्कन। इसी प्रकार धनुष, धनुष में स है। साठ, साठ में ठ है। ढोलक में ढ है, ढोलक।
धान में ध है, बैठ में ब, बैठ में ठ है, ढीला में ढ होगा, ढीला। ऊषा, ऊषा में स है, ठेला में ठ है, षटकोण में स है, षटकोण, और धागा में ध है। आइए पढ़ते हैं शब्दों को। ठ से ठाठ, साठ, बैठ, ठेला। ध से धोती, धान, धागा। और ढ से ढक्कन, ढोलक, ढीला। स से धनुष, स में है, धनुष में स है, ऊषा में स है, स से षटकोण। अक्षर गीत, आइए पढ़ते हैं अक्षर गीत। अनार दाड़िम भी कहलाता, आम चूस कर बच्चा खाता। इमली तो खट्टी होती है, ईख सदा मीठी होती है। उल्लू रात में जगते रहते, ऊद बिलाव जल थल में रहते। ऋषि मुनि आकर हवन कराते, री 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 तो संस्कृत में ही आते। ध्यान देंगे, ऋषि में ये वाला ऋषि है और इसमें ये वाला ऋषि री, ये संस्कृत में ही आता है। री री बोलेंगे उसको। री री ली भी संस्कृत में ही होता और ली ली का तो कुछ पता ना चलता। ये ली री है, ये री से थोड़ा और देर तक पढ़ेंगे का तो कुछ पता न चलता। एड़ी में कांटा चुभ जाता, ऐनक कानों पर चढ़ जाता। ओखली में कूटते हैं अनाज, औषधि करती रोग इलाज। स्वर सब यहीं समाप्त होते हैं। अब हम व्यंजन पर चलते हैं। अंशक अमरूदों के लाओ, अह अह सब मिलकर उनको खाओ, सब मिल उनको खाओ। कमल ताल में सबको भाते, खरल में मसाले पीसे जाते। गमलों में पानी दे आना, घड़ियालों के पास ना जाना।
कंघे से माँ बाल बनाती, क से अंग ध्वनि कंठ से आती। तो क ख ग घ अंग ये कंठ से आ रही है। चम्मच से हम खाना खाते, छतरी बारिश में ले जाते। जनगण मन सब बच्चे गाते, झंडा खंभे पर फहराते। पंचम स्वर में कोयल गाती, च से ड़ य ध्वनि तालु से आती। च से य ध्वनि तालु से आती। ट टट्टू रास्ते में अड़ जाता, ठठेरा उत्तम पात्र बनाता। देख सकते हैं यहाँ पे ठठेरा। इसी प्रकार डलिया में तुम फूल सजाओ, ढक्कन शीशी पर लगाओ। पंडितता पंडितता हमको पाठ पढ़ाती, ट से ण ध्वनि मूर्धा से आती। तबला लड़का बजा रहा है, थर्मस से चाय पिला रहा है। दरी बैठ हम गाना गाते, धनुष उठा हम तीर चलाते। नल से नानी पानी लाती, त से न ध्वनि दांतों से आती। पतंग से बच्चे पेंच लड़ाते, फल पेड़ों से तोड़ कर खाते। बंदर कूद फांद कर आए, भगोने लोटे सब लुढ़काए। मटर कचौड़ी बुआ बनाती, प से म ध्वनि ओष्ठ से आती। यज्ञ में घी की आहुति देते, रबड़ी हलवाई से लेते। लवण नमक को भी हैं कहते, वन मानुष जंगल में रहते। दो स्वर मेल से य र ल व आते, अतः अर्धस्वर ये कहलाते। शरीफा पकने पर ही खाओ, षटकोण चित्र स्वयं बनाओ। सप्तऋषि सप्तर्षि सप्तर्षि आकाश चमकाते, हल किसान खेतों में चलाते। हल किसान खेतों में चलाते। स श स स, इसमें सबसे आगे वाले स में हवा बाहर निकलनी चाहिए।
श, शादी में जैसे स होता है वैसे, और इसमें षटकोण, तो षटकोण अंदर से आना चाहिए आवाज़, षटकोण। और इसमें जीभ नीचे, जैसे यहाँ पे सहेली में सौ, जो सहेली में सहेली, उसमें जीभ नीचे चिपका हुआ है, तो तीनों समय अंतर उच्चारण में श, श और स, स। ह उष्म कहलाते, अक्षर यहीं समाप्त हो जाते। यहीं वर्णमाला हम गाते, मिलजुल अपना ज्ञान बढ़ाते। आपको अब सब अक्षर आते। लेखक मंजुल भार्गव। शिक्षण संकेत, यह कविता केवल आनंद के लिए है। बच्चों को आनंद के साथ अलग अलग खंडों को वर्ष भर गाने के लिए प्रोत्साहित करें। तो यह कविता अगर आप याद कर सके तो ठीक है, वरना थोड़े थोड़े करके आपको पूरे साल इसका आ, प्रयास करना है इसे गाने का, मतलब इसे गाने का पूरे साल आपको थोड़ा थोड़ा करके प्रयास करना है। जैसे फिर से गा देते हैं इसको। अनार दाड़िम भी कहलाता, आम चूसकर बच्चा खाता। इमली तो खट्टी होती है, ईख सदा मीठी होती है। उल्लू रात को जगते रहते, ऊद बिलाव जल थल में रहते। तो ध्यान से देखेंगे, ई में जल्दी पढ़ेंगे, थोड़ा ई बड़ी ई पे जोर देंगे। इसी प्रकार छोटे ऊ को जल्दी पढ़ेंगे, ऊद बिलाव में ऊ पे जल, ऊद बिलाव थोड़ा सा जोर देंगे, जैसे ईख, ऊद बिलाव, ठीक है। री और ऋषि मुनि आकर हवन कराते, री तो संस्कृत में ही बात में ही पाते। री का ली भी संस्कृत में ही होता, री का तो कुछ पता न चलता। एड़ी में ए को धीरे पढ़ेंगे और ए को थोड़ा सा ज़्यादा जोर देके पढ़ेंगे। एड़ी में कांटा चुभ जाता, ऐनक कानों पर चढ़ जाता। ओखली में कूटते हैं अनाज, औषधि करती रोग इलाज। स्वर यहीं, स्वर सब यहीं समाप्त होते हैं। अब हम व्यंजन पर चलते हैं। अंशक अमरूदों के लाओ, अह अह सब मिलकर, सब मिल उनको खाओ। अह अह मिल, अह अह सब मिल उनको खाओ। कमल ताल में सबको भाते, खरल में मसाले पीसे जाते। गमलों में पानी दे आना, घड़ियालों के पास न जाना। कंघे से माँ बाल बनाती, क से अंगा ध्वनि कंठ से आती। चम्मच से हम खाना खाते, छतरी बारिश में ले जाते। जनगण मन सब बच्चे गाते, झंडा खंबे पर फहराते। पंचम स्वर में कोयल गाती, च से य ध्वनि तालु से आती।
टट्टू रास्ते में अड़ जाता, ठठेरा उत्तम पात्र बनाता। डलिये में तुम फूल सजाओ, ढक्कन शीशी पर लगाओ। पंडितता हमको पाठ पढ़ाती, ट से ड़ ध्वनि मूर्धा से आती। तबला लड़का बजा रहा है, थर्मस से चाय पिला रहा है। दरी बैठ हम गाना गाते, धनुष उठा हम तीर चलाते। नल से नानी पानी लाती, त से न ध्वनि दांत से आती। पतंग से बच्चे पेंच लड़ाते, फल तोड़ो फल पेड़ों से तोड़ कर खाते। पतंग से बच्चे पेंच लड़ाते, फल पेड़ों से तोड़ कर खाते। बंदर कूद फांद कर आए, भगौने लोटे सब लुढ़काए। बंदर कूद फांद कर आए, भगौने लोटे सब लुढ़काए। मटर कचौरी बुआ बनाती, प से म ध्वनि ओष्ठ से आती। प से म ध्वनि ओष्ठ से आती। यज्ञ में घी की आहुति देते, रबड़ी हलवाई से लेते। लवण नमक को भी है कहते, वन मानुष जंगल में रहते। दो स्वर मेल से यरलव आते, अतः अर्ध स्वर ये कहलाते। शरीफा पकने पर ही खाओ, षटकोण चित्र स्वयं बनाओ। सप्तर्षि आकाश चमकाते, हल किसान खेतों में चलाते। श स स ह उष्म कहलाते, अक्षर यहीं समाप्त हो जाते। यही वर्णमाला हम गाते, मिलजुल अपना ज्ञान बढ़ाते। आपको अब सब अक्षर आते। लेखक मंजुल भार्गव। आपको अब सब अक्षर आते। इसी प्रकार के और वीडियोज़ के लिए आप NCERT video book को सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।